जब कोई स्टॉक अपना एक रेंज बना लेता है और कुछ दिन उस रेंज के ट्रेड करने के बाद उस रेंज को विथ हाई वॉल्यूम ब्रेक करके ऊपर जाने का कोशिश करते हैं तो हम लोग उसको ब्रेकआउट स्टॉक बोलते हैं। मगर प्रॉब्लम ये है कि हम लोगों को ये पता नहीं चलता कि वो एक्चुअली में ब्रेकआउट है या फिर फॉल्स ब्रेकआउट है, तो हम लोग उसके अंदर ट्रैप हो जाते हैं। मगर आपका चिंता का कोई बात नहीं है, मैं इस वीडियो के अंदर ऐसे तीन ब्रेकआउट स्टॉक को लेके बात करूंगा जिसके अंदर आप अभी के लिए पोजीशन बना सकते हो। मगर वीडियो में आगे जाने से पहले अगर आप इस चैनल के अंदर नए हैं, इस तरह का और भी वीडियो देखने के लिए और इंट्राडे का डेली बेसिस वीडियो देखने के लिए इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद पास में जो बेल नोटिफिकेशन है उसको ज़रूर प्रेस करना, क्योंकि वो नहीं करने से आपके पास कोई भी नोटिफिकेशन नहीं जाएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं एक चीज़ आप लोगों को बोलना चाहूँगा कि मेरा एक फ्री Telegram channel है जो कि बाज़ार इनसाइट नाम पे आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। आ, उसका वहाँ पर मैं बहुत सारी चीज़ें पोस्ट करता हूँ, तो अभी तक अभी उसके अंदर नहीं है तो वहाँ पर होना ज़रूरी है। उसका लिंक आपको इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और उसके साथ मेरा जो WhatsApp channel है उसका भी लिंक आपको इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन और पिन पिन कमेंट में आपको मिल जाएगा, वहाँ पर जाके ऐड हो जाइए। तो चल पड़ते वीडियो के ऊपर और कल के लिए जो पहला स्टॉक यानी कि ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई के लिए जो पहला स्टॉक रहेगा वो देख लेते हैं और वो रहेगा हम लोगों का जे एस डब्ल्यू स्टील के अंदर। और ये J S W steel metal sector stock है। लास्ट दिन हम लोगों ने देखा कि मेटल सेक्टर ने बहुत अच्छा खासा ऊपर की तरफ अपसाइड मूवमेंट दिया, उसके साथ जे एस डब्ल्यू स्टील भी लगभग थ्री परसेंट अपसाइड मूवमेंट दिया है। तो जे एस डब्ल्यू स्टील के अंदर हम लोग देख लेंगे कि क्या सिनेरियो है। अगर आप देखिए ये फाइव मिनट टाइम फ्रेम का चार्ट है। मैं अक्सर five minute time frame intraday के लिए यूज़ करता हूँ और मैं कोई इंडिकेटर यूज़ नहीं करता हूँ। मैं सारे चीज़ें जो होता है प्राइस एक्शन और टूल्स के ऊपर यहाँ पर आ, काम करता हूँ, तो उसके बेसिस पे मैं आप लोगों को व्यू दूंगा। तो यहाँ पर अगर आप देखते हैं कि ये इसका फिबोनाची रिट्रेसमेंट मैं कर देता हूँ तो यहाँ से ये अपसाइड मूवमेंट हुआ था। अब देखिए ब्रेकआउट भी यहाँ पर हुआ था। टोटल एरिया का अगर रिट्रेसमेंट हम लोग लगा लेते हैं तो कहीं ना कहीं ये देख रहे हैं कि हम लोग इसका जो 23% एरिया है उसके कर, करीब करीब ये एट नाइन्टी नाइन पे क्लोजिंग दिया है। तो जे एस डब्ल्यू स्टील के अंदर अगर आप देखें कि ये जो एरिया है 901 का, वो बहुत एक इम्पॉर्टेंट एरिया है ये एरिया, ठीक है। इस एरिया को अगर ये फिर से ब्रेकआउट करते हैं तो कहीं ना कहीं ये हम लोग ऊपर की तरफ मूवमेंट देख सकते हैं। तो उसी के हिसाब से हम लोग देखेंगे उसको, उसी के हिसाब से हम लोग उसको बाय करेंगे अबव 901। स्टॉप लॉस टारगेट मैंने दे दिया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और अगर हम लोग देखते कि इस लेवल के ऊपर ये जाके सस्टेन होता है 10 मिनट, एटलीस्ट 5 मिनट का दो कैंडल इस लेवल के ऊपर तभी हम लोग बाई करेंगे। तो उसके वजह से अगर आपको 901 के जगह 902, 903, 904 जो भी लेवल मिलेगा वहाँ से आप बाई कर सकते हैं। बाकी चीज़ें टारगेट स्टॉप लॉस सेम रहेगा, ठीक है। अगर आप देखते कि ये सस्टेन नहीं होता है तब हम लोग क्या करेंगे, ठीक है। अगर हम लोग देखते कि ये 901 के ऊपर सस्टेन हुआ ही नहीं, ठीक है, और ये वहाँ से रिटर्न आया आ गया, तो हम लोग क्या करेंगे, ये एरिया जो जिसका चांसेस ज़्यादा कम है, यहाँ पर अगर ये नीचे आ जाते हैं और इसका जो 50 परसेंट वाला एरिया है 890, इसके नीचे आके एटलीस्ट 10 मिनट उसके नीचे सस्टेन हो जाते हैं, तब हम लोग उसको वहाँ से शॉर्ट सेल करेंगे, यानी कि उसका लेवल रहेगा 890। स्टॉप लॉस टारगेट मैंने दे दिया है, आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, इसके हिसाब से आप काम कर सकते हैं जेएसडब्ल्यू स्टील के अंदर मंडे को। सेकेंड व्यू में हम लोग चल पड़ेंगे, लेकिन उसके पहले एक छोटा सा चीज़ बताना चाहूँगा। अगर आप नए हैं मार्केट के अंदर, अगर आपको लगता है कि आपको हैंड होल्डिंग सपोर्ट की ज़रूरत है, तो मेरा तीन व्हाट्सएप वहाँ पर प्रीमियम ग्रुप है जहाँ पर आप ज्वाइन कर सकते हैं। इक्विटी इंट्राडे प्रीमियम सर्विस, जिसके अंदर इक्विटी स्टॉक्स के ऊपर मैं व्यू देता हूँ daily basis hand holding service के साथ, लेवल स्टॉप लॉस के साथ। आ, उसके अंदर अगर आप जोड़ना चाहते हैं 599 पर मंथ का छोटा सा फीस है। सेकंड जो है ऑप्शन के ऊपर है, इंट्राडे बैंक निफ्टी ऑप्शन के ऊपर मैं काम करवाता हूँ, वहाँ पर अगर आप ऐड होना चाहते हैं इंट्राडे व्यू देता हूँ व्हाट्सएप पे, अगर वहाँ पर आप काम करना चाहते हैं 699 पर मंथ का छोटा सा फीस है। और थर्ड जो है B T S T, S T B T, F N O segment के ऊपर, एक फ्यूचर के ऊपर, एक ऑप्शन के ऊपर बी टी एस टी यानी कि आज बाई करेंगे कल सेल, कल सेल करें, आज सेल करेंगे कल बाई, ऐसे व्यू देता हूं। उसके अंदर अगर आप जोड़ना चाहते हैं 899 पर मंथ का छोटा सा फीस है। लेकिन एक बात यहाँ पर क्लियर कर देता हूँ, मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड एडवाइज़र नहीं हूँ, ये कोई एडवाइजरी सर्विस भी नहीं है, प्योरली एडुकेशनल सर्विस है। मैं जो ट्रेड करता हूँ उसके बेसिस पे मेरा जो एनालिसिस रहता है उसके बेसिस पे मैं सपोर्ट देता हूँ। तो अगर ये जानने के बाद ही आपको अच्छा लगे, आपको लगे, लगे कि सही है, तभी आप यहाँ पर आइए। मेरे पास व्हाट्सअप नंबर मैंने दे दिया है, व्हाट्सअप करके आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। चल पड़ते हैं वीडियो के ऊपर, फिर से सेकेंड व्यू हम लोग देखेंगे। तो मंडे के लिए जो सेकेंड व्यू रहेगा वो रहेगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के ऊपर, और ये रहा स्टेट बैंक का पाँच मिनट टाइम फ्रेम का चार्ट। इसके अंदर भी अगर आप देखें ध्यान से, इसके अंदर भी बैंकिंग सेक्टर भी लास्ट डे बैंक निफ्टी करीब करीब पॉइंट एट परसेंट ऊपर, चार सौ साढ़े चार सौ पॉइंट ऊपर क्लोज दिया है, और स्टेट बैंक भी करीब करीब one point six four percent ऊपर जाके क्लोजिंग दिया है। तो हम लोग इसके अंदर अगर आप टोटल एरिया का रिट्रेसमेंट, जैसे मैंने बोला, मैं यहाँ पर इंडिकेटर के वजह वहाँ पर यूज़ नहीं करता हूँ, यहाँ पर मैं टूल यूज़ करता हूँ, प्राइस एक्शन यूज़ करता हूँ। ये मैंने लगा दिया, आप देख सकते हैं कि इसके अंदर क्या सिनेरियो है। अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, ये इस एरिया, इसका 23% वाला एरिया 859 60 इसके ऊपर सपोर्ट ले रहा है। यहाँ पर अगर सपोर्ट लेके इस टॉप को ये ब्रेकआउट करेगा, यानी कि 864, उसके ऊपर जाके 10 मिनट सस्टेन हो जाएगा, यानी कि पाँच मिनट का दो कैंडल एटलीस्ट उसके उस लेवल के ऊपर, ये लेवल के ऊपर क्लोज दे देगा, तब हम लोग वहाँ से उसको बाई करेंगे। और यह ये अगर यहाँ पर नहीं जाते हैं, यहाँ से ये नीचे आ जाते हैं, कहीं से भी नीचे आ जाते हैं, और नीचे आके इसका जो 50 परसेंट एरिया है 854, उसके नीचे अगर ये चले आते हैं और 10 मिनट उसके नीचे सस्टेन हो जाते हैं तो उसको वहाँ से हम लोग शॉर्ट सेल करेंगे। लेवल, स्टॉप लॉस, टारगेट सारे चीज़ें मैंने दे दिया। फिर से मैं बता रहा हूँ, मैं कोई एडवाइज़र नहीं हूँ, एजुकेशनल सर्विस है। यहाँ पर आप उसके हिसाब से खुद की रिस्क एपेटाइट के समझने के बाद मार्केट में हमेशा रिस्क रहता है, अगर आप उठाना चाहते हैं खुद के रिस्क के हिसाब से आप ट्रेड कर सकते हैं, नहीं तो आप इसको एजुकेशनल पर्पस ही रखिए, उसको देखिए, ठीक है। थर्ड व्यू में हम लोग चलेंगे, आ, लेकिन उसके पहले छोटा सा चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि दोस्तों यहाँ पर इस वीडियो का लाइक टारगेट है हंड्रेड प्लस, तो थोड़ा अचीव कर दीजिए ताकि मुझे भी थोड़ा मोटिवेशन मिले, डेली बेसिस में वीडियो दे सकूँ। और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। थर्ड व्यू में हम लोग चल पड़ते हैं। थर्ड जो रहेगा वो रहेगा बीपीसीएल के ऊपर, Bharat petroleum energy sector stock है और लास्ट दिन एनर्जी सेक्टर भी काफ़ी ऊपर गया था और हम लोगों ने देखा बीपीसीएल भी करीब करीब तीन रुपए की आसपास ऊपर गया था, एक परसेंट की करीब करीब। और इसके अंदर भी हम लोग चार्ट अगर फाइव मिनट का चार्ट देखें, ये पूरा यहाँ पर यू शेप पे ये रिकवरी करके इस लेवल को ब्रेकआउट करने का कोशिश कर रहा है। अगर हम लोग इस एरिया का टोटल एरिया का रिट्रेसमेंट निकाल लेते हैं, क्योंकि ये टोटल यहाँ पर बार बार सपोर्ट लिया था, यहाँ पर एक बार, यहाँ पर देखिए काफ़ी टाइम से यहाँ पर सपोर्ट ले रहा था, यहाँ से फिर से सपोर्ट लेके ऊपर जा रहा है। तो अगर हम लोग देखें कि ये ये एरिया जो कि यहाँ पर लास्ट टाइम भी ये एरिया के आसपास से रिटर्न आया था, वहीं पर ट्रेड कर रहा है 329 के आसपास, 330 के ऊपर अगर ये जाते हैं और 10 मिनट एटलीस्ट 10 मिनट, मैं बार बार बोलता हूँ इसको 10 मिनट सस्टेन होने दीजिए। अगर ऐसा होता है तब भी हम लोग उसको वहाँ से स्टॉप लॉस टारगेट के साथ बाई कर सकते हैं। और ये अगर यहाँ से रिटर्न आ जाते हैं, रिवर्सल हो जाते हैं और इसका जो 38 परसेंट वाला एरिया है जो कि लगभग करीब करीब 326 के आसपास आ रहा है, उस एरिया के नीचे आता है तो फिर से ये नीचे आ सकता है और भी नीचे आ सकता है इस एरिया के नीचे से। 10 मिनट उसके नीचे अगर सस्टेन होते हैं तो शॉर्ट सेल भी कर सकते हैं। जैसे होगा पहला वाला जो होगा, यानी कि बाई अगर पहले एक्टिवेट होता है बाई करेंगे, सेल अगर शॉर्ट सेल अगर पहले एक्टिवेट होता है तो शॉर्ट सेल करेंगे, जो भी होगा पहले वो हम लोग ट्रेड करेंगे। तो सारे चीज़ें मैंने दे दिया, आपके आंखों के सामने है। वीडियो को पूरा एनालिसिस को देखिए और उसके हिसाब से ही ट्रेड लीजिए। तो ये था दोस्तों आज का एपिसोड। कल आके मैं मंडे को आके मैं इस एपिसोड को रिव्यू करूंगा, क्या पोजीशन है, क्या ट्रेड हुआ है, उसके हिसाब से हम लोग काम करेंगे।
और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना और एक लाइक ज़रूर कर देना ताकि मुझे भी थोड़ा मोटिवेशन मिले। तो ये था आज का एपिसोड। नेक्स्ट एपिसोड में हम लोग मिलते हैं, तब तक के लिए सबको नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।